हालेलुया। इस भक्ति शुरू करने के पहले, यीशु मसीह के संदेश देने से पहले, मैं आप लोगों के लिए एक अंग्रेजी में सांसारिक गाना गाऊंगा। आ, इस गाना का नाम है सॉन्ग संग ब्लू। अंग्रेजी में गाता हूँ, लेकिन हिंदी में आपको आ, दो मिनट में मतलब सुनाता हूँ। Song sung blue, weeping like a willow. Song sung blue, sleeping on my pillow. Me and you are subject to the blues now and then. When you take the blues and sing a song, you sing it out again. You sing it out again. Song sung blue, weeping like a willow. Blue. Hallelujah. तो इस इस यीशु मसीह के संदेश सांसारिक लोगों के लिए है, जो उस समय के उस समय के सांसारिक लोग और अभी भी के, के लिए आ, मतलब मतलब रहता है। तो मैं आपको इस संदेश का नाम है Kingdom of Hades, Hades और Pluto, रोशनी के रोशनी के रोशनी के आ, आ, के के बच्चे, यीशु मसीह के शिष्य इस अंधकार अंधकार आ, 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 संसार में कैसे जी सकते हैं। इस अंधकार, इस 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 संदेश लूकोस की किताब में सोलहवां चैप्टर में है। Pulto s जो है, Pulto s जो है वो उस ग्रीक ग्रीस ग्रीस देश के एक डॉक्टर था, एक डॉक्टर था, वो पढ़ा लिखा डॉक्टर था जो यीशु मसीह के यीशु मसीह के जीवन के बारे में इस किताब लूकोस किताब में लिखा था। तो वो वो ये इस इस संदेश इस संदेश का इस संदेश का नाम है श्रूड मैनेजर। एक्चुअली वो बोलता है कि shrewd finance manager, finance minister. अभी मैं आपको सो बोलता हूं कि मैं इस इस संदेश के बारे में क्यों क्यों सोच रहा था, क्योंकि क्योंकि मैं जब जब मैं बॉम्बे आया तो मेरा क्या मैं अभी ये, मेरा बैंक से, मेरा बैंक से कुछ बच्चों, बच्चे, नन्हे मुन्ने प्यारे से बच्चे लोग का फोन आया था और मेरा, मेरे, मेरे को, मेरे को, मैं, मैं ये मेरा बैंक का बैंक, बैंक ब्रांच मैनेजर को दस महीना से ढूंढ रहा हूँ, दस महीना से ढूंढ रहा हूँ, ना कुछ पुकार, ना कुछ ईमेल भी, ईमेल भेजा है, ना कुछ फोन कॉल मिला है। तो मैं सोचा चलो कोथुनूर में ढूंढते ढूंढते जाओ। तो मैं सर पे कफन बांध के साइकिल पे जाके मैं कोथुनूर में काफी ढूंढा उनके लिए, लेकिन ये, ये, ये मैनेजर मिला ही नहीं, कोई किसी को भी पता नहीं था। तो मैं सोच रहा हूं भाई है या नहीं है वो मैनेजर अभी मेरे बैंक में। तो मैं बैंक का नाम नहीं बोल देता हूं, इसलिए ये संदेश काफी टाइम से मेरे दिन, मेरे मन में था, लेकिन मैं सोचा कि ये संदेश को अभी, अभी देता हूं, अभी, अभी, अभी देता हूं। तो इस संदेश का नाम है प्लूतोस के राज। अभी प्लूतोस जो ग्रीक, ग्रीस देश का जो एक, एक, एक भगवान था, जो जिनका नाम और जिनका नाम hades भी था। ये, ये प्लूटोस अंधकार, अंधकार का राजा था, अंधकार का राजा था। और इनका, उनका जो मतलब होता है वो, वो धन देने वाला, वेल्थ देने वाला, पैसे देने वाला का, पैसे देने वाला भगवान था, उस देश का भगवान था। तो ये लूकोस इसके बारे में लिखता था, लिख रहा था। और इस, इसका, इसका टाइटल जो देते हैं श्रूड मैनेजर, ऑइकोनोमास मैनेजर, ओ, मैनेजर जो इस धन देने वाले भगवान का नियम का नियम चलाने, चलाने के लिए रखा गया था। अच्छा, तो फाइनेंस मैनेजर बोलो आप या Finance Minister बोलो, हाँ। तो इस, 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 इस संदेश के बारे में मैं बताता हूं। तो यीशु मसीह ने, यीशु मसीह ने कहा कि ये हेलो, इस, इस ऑइकोनोमास, इस Finance Minister को पूछा, हाय भाई, आप आपका मैनेजर का, मैनेजर का काम के बारे में मुझे, मुझे, मुझे हिसाब दो। तो अभी ये, ये तो कुछ घोटाला कर दिया था, तो हिसाब नहीं दे सका। तो ले, तो वो बाहर जाके जितना भी कर्जदार था, इस मैनेजर का कर्जदार था, उसने बोला, हे आपका, आपका सौ रुपया का कर्ज है, ठीक है ठीक है, आप अस्सी दे के आपको बीस, बीस का कर्ज माफ। ऐसे, ऐसे काफी लोग को करके इकट्ठा पैसा इकट्ठा करके प्लूटोस को लेके आता है। तो प्लूटोस खुश हुआ, मोगैम्बो खुश हुआ। तो मैं बोला कि चलो भाई, इस, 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 इस मे, मेरे यीशु मसीह ने सिखाया कि हेलो, कोई कर्जदार है तो अब ढूंढो उनके भाव, उनके कर्ज कम करो। तो मैं ढूंढने चला भाई, मैं मेरे, मेरे भक्ति करने गया था मनोरी बीच आ, आ, नाइन्टी वन में मैं मेरे नए नए शादी हुआ था और मैं मेरे बीवी कुछ दो दिन यहाँ गुजारा था। इन चट्टानों पे एक फ़ोटो भी था मैंने मेरा उनके साथ। और मैं यहाँ देखा देखा था कि जब मैं आया था, जब मैं इन चट्टानों पे बैठ के मैं याकूब की आ, मेरे मेरे किताब में से मेरे किताब में से याकूब का याकूब का आ, के बारे में पढ़ रहा था तो मैं स्तुति करने लगा। जब जब मैं मैं आया था तो कुछ लोग कुछ लोग मेरे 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 पास आए, लेकिन मैंने उनके साथ बात करने की मूड में नहीं था, तो मैंने मैंने छोड़ दिया। वहाँ एक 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 कपल भी आया था जो उनका सालगिरह, शादी का सालगिरह मना रहा था और एक फोटो शूट कर रहा था। मैं एक आइस गोला खाया फर्स्ट क्लास और मनोनी बेल में फर्स्ट क्लास चाय पिया और इस चट्टानों पे मैं बैठ के मैं दर्द भरी आँसू भरी आ, के सा, साथ मेरे दिल में था। तो मैंने यीशु मसीह को यीशु मसीह को मैंने पूछा कि हाय प्रभु, इस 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 सुपर्ब इस सुपर्ब इस सुंदर सा जगह, इसको क्यों आप नष्ट करने आएँगे? तो यीशु मसीह ने जब मेरे भक्ति में मेरे दिल पे कहा कि हे हे भाई, अगर इस सुंदरता इस सुंदरता में अगर आप है तो पाप है आप, और इस पाप की पाप की पाप की प्रेजेंस, इस पाप की जो आ, हाँ, इस पाप की इलाज है, जैसे डायबिटीज में इलाज है, आ, लेकिन कभी निकल नहीं गा। जब ये मैं पूरा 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 नष्ट करके नया बनाने वाला हूँ, नया बनाने वाला हूँ, मैं आऊँगा, जरूर आऊँगा। तो भक्ति करने के लिए जब मैं गाना शुरू किया तो ये दो कुत्ते आए, आप देखते हैं, ये मेरे ये मेरे ऑडियंस था। और ये दो कुत्ते जो थे, जब मैं आंख बंद कर बंद कर रहा था तो ये सफ़ेद कुत्ता जो था वो लंगड़ा था, आया मेरे पास, लंगड़ा था, आया मेरे पास। और मैं देखा था कि आ, मैं गाने गुनने लगा। एक काला काला कुत्ता था, ये दो दोस्त थे, काला कुत्ता था। जब मैं गिटार बजाने शुरू किया तो वो डर के भाग गया था, लेकिन वापस आ रहा था सुनने के लिए, डर के भाग रहा था। तो भक्ति में मैं मैं, मैं भक्ति के धुन में मैं मैं एकदम आ, मस्त था, आंख बंद करके भक्ति कर रहा था। जब मैं आंख खोला था तो कुत्ते नहीं थे। तो मैंने बोला था कि हाय प्रभु, क्या आपने स्वर्गदूत भेजे थे क्या? एक मैं मैं दाएं और दिया बाएं और दिया, कुत्ते दिखाई नहीं देते। लेकिन बीच छोड़ने के बाद मैंने ये दो दोस्त को दो दोस्त को मिला, तो नाव पकड़ के मैंने मैं बॉम्बे वापस आया, बॉम्बे बॉम्बे मारवे बीच वापस, मारवे की वापस आया मेरे दोस्त के घर पालघर जाने के लिए।
तो सांसार इस सांसारिक जीवन सांसारिक जीवन में यीशु मसीह के भक्त, यीशु मसीह के भक्त अधिक आनंद से जी सकते हैं। मैं जो गाना गाया था वो गाना बोल रहा था कि अगर आपका मूड खराब है, एकदम उदास है, तो हे गाना गाओ, एक एक दर्द भरी गाना गाओ। अगर आपके आपके आंख से आंसू आ रहा है, वीपिंग लाइक अ विलो, जो आपके आंसू आ रहा है, तो गाना गाओ भाई। आप गाना गाओ और आपका दिल तुरंत आ, को शांति मिलेगा। हम सब हम सब हम सब कभी-कभी अशांत होते हैं, लेकिन अगर ये सांसारिक गाने में का, एक सांसारिक गाने का जो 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 पवित्र जो पवित्र हाँ किताब का, हाँ, ये पवित्र पवित्र वचन में, संगीत के वचन में जैसे लिखा था, संगीत का संगीतकार जो चौरासी संगीत में लिखा है, इनका इनका जो शब्द जो है इतना इतना ऊंचा विचार है, सिर्फ परमेश्वर ही ऐसे वचन लिख सकता है ये संगीतकार के अनुसार। ये संगीतकार लिखते हैं कि अगर अगर आप यीशु मसीह में, यीशु मसीह को मानते चलो, उस पे विश्वास करते रहो, तो ये अग, अगर आप आंसू भरी रास्ते पे हैं, फिर भी यीशु मसीह ये नया बारिश भेजेगा, ऊपर से नया बारिश भेजेगा, और आपके आंसू जिन जिस जिस के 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 नाला को आ, आ, नमक भरी आंसू के आंसू के नाला को एकदम शुद्ध और मीठा पानी बना देगा। ऐसे शब्द सिर्फ परमेश्वर लिख सकता है। तो चलो हम इस इस सांसारिक जीवन में इस मैनेजर, Finance Minister के बारे में हम वापस पहुंचते हैं। तो इस सांसारिक जीवन में ये फाइनेंस मैनेजर को आ, ये जो यीशु मसीह ने एक कहानी कहा कहा तो उसने उसने इस कब बहुत कम कहानियों का मतलब भी समाज स, मतलब भी देते हैं, और इस कहानी का मतलब यीशु मसीह देते हैं और वो कहते हैं, कहता है कि हे भाई, अगर आप छोटे छोटे चीज में के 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 में फेथफुल है, अगर एक छोटे छोटे चीज में आप बराबर की तरह संभालेगा, हाँ, तो आप बड़े बड़े चीज आपको दिया जाएगा। अगर आप छोटे छोटे चीज में आप डिसऑनेस्ट है, आप गद्दारी करते हैं, तो आप बड़े बड़े चीज में भी गद्दारी करने की, आ, करने, करने, करने का लायक हो है। तो, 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 तो ये <coughs> लेकिन वो बोला था कि हाय हे भाई, आप, आप दो, दो, दो मास्टर की से-, सेवा नहीं कर सकते हैं। अब Pulto s, Pulto s धन देने वाले, धन देने वाले की, धन देने वाले की, आ, भगवान को आप प्रार्थना नहीं कर सकते, हलो, हलो, पुजारी नहीं हो सकते। आप एक ही, आप एक ही, एक ही, एक ही, एक ही, एक ही मास्टर रख सकते। क्या आप ब्रह्म, आ, या, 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 या ब्रह्म जो, जो इस पृथ्वी का मालिक है, जो बनाया है, जो धन, धन बनाने वाले, देने वाले को भी बनाया है, क्या आप उसके, उस, उ, आप उनका पुजारी हो सकता है या धन देने वाला पुजारी? अब धन का पुजारी मत, मत बनाओ, आप धन के पुजारी नहीं हो सकते हैं, अब धन के पुजारी नहीं हो सकते। No servant can serve two masters, for either he will hate one and love the other, और he will be devoted to one and despise the other. You cannot serve God और Money. आप, आप, आप परमेश्वर की सेवा या, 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 या धन की सेवा, सॉरी, ये दोनों की सेवा नहीं कर सकते हैं, ये दोनों की सेवा नहीं कर सकते हैं। तो चलो हम मिलते रहेंगे और यीशु मसीह के रोशनी की ओर चलते चलते साथ साथ मेरे साथ कदम कदम पे चलो। Hallelujah, thank you and God bless. मैं प्रार्थना करता हूं अभी कि, आ, कि आप के दिल में यीशु मसीह के चिराग जले। फादर इन हेवन, प्यारे पि-, पिता परमेश्वर, मैं आपका, आपको, <coughs> मैं आपको, आपको प्रार्थना करता हूं कि हे प्रभु, आपके रोशनी मेरे देश में, मेरे भारत में, हर घर में एक रोशनी हो। In Jesus name, amen, amen, amen.